Namskar Dosto, आप सभी का स्वागत है मेरे मथुरा टेक्निकल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, यदि आप फेसबुक पर या Facebook Page पर पोस्ट नहीं कर पा रहे हैं और आपका पोस्ट जो बार-बार फेल्ड हो रहा है, तो इसकी प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं और आपको यह प्रॉब्लम क्यों आ रही है, मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। यदि आप जानना चाहते हैं कि आपका पोस्ट क्यों फेल्ड हो रहा है या फिर पोस्ट क्यों अपलोड नहीं हो पा रहा है, तो इन सब प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है और आप इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप फेसबुक पर जैसे ही पोस्ट करते हैं और उसी वक्त आपका पोस्ट अपलोड नहीं हो पाता है, तो ऐसा क्यों होता है? ठीक है दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको यही बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है। तो दोस्तों, जब आप फेसबुक पर बार-बार पोस्ट अपलोड करते रहते हो और दोस्तों फेसबुक समझ लेता है कि आप फेसबुक पर स्पैम वगैरह करते हो, या दोस्तों आपके फेसबुक को आपके अकाउंट पर कुछ भी इनएक्टिविटी लगती है, तो दोस्तों फेसबुक आपकी पोस्ट बैन कर देता है, या फिर दोस्तों यह प्रॉब्लम कभी-कभी वैसे ही आ जाती है। तो दोस्तों, आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं, तो मैं आपको इसका एक सॉल्यूशन बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना फेसबुक ऐप ओपन कर लेना है। अगर आपकी आईडी ओपन नहीं है तो आपको अपनी आईडी ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद दोस्तों, आपके सामने जो राइट साइड में ऊपर थ्री डैश आ रहे हैं, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको लास्ट में आना है। सबसे लास्ट में आने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने रिपोर्ट अ प्रॉब्लम। तो दोस्तों, रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर क्लिक करना है। रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर क्लिक करने के बाद अब दोस्तों आपकी जो समस्या है उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, view and sell groups, camera, checkout payments, events, friend request. तो दोस्तों आपको पोस्ट करने में दिक्कत आ रही है तो आपको पोस्ट से रिलेटेड सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं न्यूज़ फीड, आप न्यूज़ फीड का भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके पेज पर प्रॉब्लम आ रही है, आपके पेज पर पोस्ट नहीं हो पा रही है, तो आप पेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों पेज सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर briefly explain what happened and what we need to do reproduce the problem.
दोस्तों यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है जो भी आपको दिक्कत आ रही है। और दोस्तों उसके बाद जो कैमरा रोल का ऑप्शन आ रहा है वहाँ पर आपको क्लिक करके स्क्रीनशॉट अटैच करना है। जैसे कि आप पोस्ट कर रहे हैं और उसके बाद आप पोस्ट करने के बाद आपकी पोस्ट फेल्ड हो जाती है, तो उसका स्क्रीनशॉट आपको लेकर यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, आप कैमरा रोल पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो फ़ोन में जो फ़ोटोज़ हैं वो आपके सामने आ जाएंगी, तो और उसमें से आपको अपना स्क्रीनशॉट सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों स्क्रीनशॉट सेलेक्ट करने के बाद और ऊपर सारी डिटेल देने के बाद आपको सेंड पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप जब ये फिल करके और स्क्रीनशॉट लगाकर सेंड कर देंगे तो आपकी जो समस्या है वो बहुत ही जल्द सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपकी मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।